हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? तो इस वीडियो में डिस्कस करेंगे हम जो आपका नोवेल है withering heights, और ये बहुत इंटरेस्टिंग और लविंग नोवेल है। पर्सनली मुझे बहुत पसंद थी ये जब मैंने इसको पढ़ा था आप लोगों के लिए। सो, ये बहुत इंटरेस्टिंग है, बट यहाँ पे प्रॉब्लम सिर्फ इतना है कि इसमें जो करेक्टर्स हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अपने करेक्टर्स को प्रॉपरली करना पड़ेगा। इसकी वीडियो के लिए आपको इसकी करेक्टराइजेशन को देखना पड़ेगा कि किसका किसके साथ क्या रिलेशन है और किस तरीके से ये वर्क करती है। तो अब जो क्वेश्चन है आपका, जिस जो बहुत ज्यादा मेजॉरिटी ऑफ द टाइम में पूछा जाता है, वो है write a note of the narrative art of Emily Bronte Wuthering Height. इसी क्वेश्चन को दूसरे तरीके से पूछा जाता है, discuss the narrative technique employed in Wuthering Height. इसको इस तरीके से भी पूछा जाता है, write a note on the features of narration in Wuthering Height. कभी-कभी इसको critically comment on the technique of narration in the Wuthering Height. इसी क्वेश्चन को कई तरीके से घुमा घुमा के पूछा जाता है। मतलब जब भी, भी आपको टेक्निक्स नजर आ जाए withering heights से रिलेटेड, तो आपको यही आंसर लिखना है। एग्जामिनर जो है वो अपने वर्ड से मैनिपुलेट करने की कोशिश करता है। और ये बहुत आप देखेंगे 2018 में आया हुआ है, 16 में आया हुआ है, शायद 15 या 14 में भी आया हुआ है, 3-4 बार रिपीट कर चुका है सेम क्वेश्चन, वर्डिंग थोड़ी सी चेंज हो जाती है। तो इस क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। जिसने इस नोवेल को नहीं सुना है, इसकी समरी, इसकी स्टोरी नहीं पता है, I would like to suggest you कि पहले आप इसकी समरी को कंप्लीट कीजिए, बिकॉज अगर आप वहां नहीं करेंगे तो ये आपको कम समझ में आएगा। स्टार्ट करते हैं अपने आंसर को। So be ready with your pen and notebook. It is common knowledge that there are three method of telling a story. किसी भी मेथड, तीन मेथड होते हैं स्टोरी को। The author himself tell the story. कभी-कभी ऑथर जो है, जो राइटर है, वो खुद सुना देता है इंटेलिजिबल मैनर से। सेकंड क्या है, the main character in the novel tells the story of a person, कि जो मेल करेक्टर है, जो मेन है, जो प्रोटागोनिस्ट है, वो स्टोरी को सुनाता है। थर्ड क्या होता है, the employment of detached observer who narrate the story, कि जो ये सारी चीजें देखता है वो स्टोरी को सुनाता है। तो इसमें तीन चीजें मैटर हो जाती हैं। आंसर को इस तरीके से स्टार्ट करना है। नेक्स्ट, एमिली ब्रॉन्टे, जिन्होंने लिखी थी Wuthering Height. Emily Bronte employ the third method, but she takes the service of two narrator instead of one. इसमें दो नरेटर हैं आपके, ये जो withering heights है, और एमिली ब्रॉन्टे की जो राइटिंग टेक्निक है बहुत ज्यादा फेमस हुई थी। और इसी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इनकी टेक्निक को कितनी, you know, एक होता प्रेज मिला, एक अलग से स्पेशलिस्टी मिली।
The two two narrators कौन कौन से हैं? उनके नाम है Mrs Allan Dean D E A N जिनको नैली नाम से बोला गया है। और दूसरे हैं मिस्टर लॉकवुड जो कि रेंट पे रहते हैं। ये जो हेड है इस इस प्रोटागोनिस्ट के, उनके। अब हम बात करते हैं the two narrators share of story telling ये बहुत इंपॉर्टेंट है। लोकवुड टेल स्टोरी लोकवुड कहाँ से सुनाते हैं? Chapter one to chapter three फिर chapter thirty one to chapter thirty two यहाँ तक सुनाते हैं लोकवुड जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि मैंने एक स्लाइड में इंक्लूड भी किया है। लास्ट मोमेंट पे आप उसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा अदरवाइज़ आप उसको लिख लीजिएगा। नैली कितने पेजेस में सुनाती है? नैली सुनाती है चैप्टर फोर से लेके थर्टी तक, क्योंकि ये जो नोवेल है वो चैप्टर्स में डिवाइड है। नैली सुनाती है और उसके बाद नैली जो थर्टी टू का हाफ़ चैप्टर बचा था, उससे लेके एंड तक, आखिरी तक नैली सुनाती है। तो ये दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। एक तो सिंपली आएगा कि आप लिखिए तो आप एक ऐसे ही कुछ भी लिख देंगे। एक आप प्रॉपर तरीके से लिखेंगे कि किस चैप्टर से किस चैप्टर तक कौन सुनाता है आफ्टर that कौन सुनाता है, वो एक गुड इंप्रेशन होता है। इतना रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत आसान है और मैं एक्सपेक्ट करती हूँ कि आप इसको इसी तरीके से प्रेजेंट करेंगे अगर ये क्वेश्चन आया तो। The major portion of the story is told by Nelly कि जो मेन पोर्शन है, जो मेजर पोर्शन है, उसको किसने सुनाया है? नैली ने सुनाया है। अब आप सोच रहे होंगे नैली कौन है? तो जो नैली है, वो as a house hold work काम करती थी इनके घर पर। इसमें क्या सुनाया गया है? अगर हम बात करें the history of two families दो फैमिली कौन कौन सी थी? The Earnshaw family और the Lincoln family अगर आपने वीडियो देखी है नोवेल की तो उसमें मैंने प्रॉपर तरीके से पिक्चर्स के साथ फ़ोटोज़ की हेल्प से फ्लो चार्ट की हेल्प से इन दोनों फैमिलीज़ के बीच के रिलेशन को समझाया है। The story of another outsider mister Heathcliff thus the main story of the novel is told by Nelly Nelly ने जो मेजोरिटी ऑफ़ पार्ट सुनाया है वो किसके, किससे रिलेटेड है? हेथक्लिफ और हेथक्लिफ कौन है? ये जो मेन कह सकते हैं हम। One particular of Emily's narration is that कि एमिली ने भी बीच में एक दो जगह बोला है। लेकिन उसने अपने ये जो दो, हम कह सकते हैं दो लोगों को सेलेक्ट किया था, मिसेस एलन डीन जिन्हें जिन्हें नैली नाम से जानते हैं, या फिर mister Lockwood L O C K W W D Wood. Nelly tells the main story since she has worked as a housekeeper with both the families. और नैली ने ज़्यादा स्टोरी का पार्ट क्यों सुनाया है? क्योंकि नैली एक ऐसा करेक्टर है जो अर्नशो फैमिली और लिंकन फैमिली दोनों के घरों पे काम करती थी। और जब आप किसी के घर पे काम करोगे तो या कहीं भी भी काम करोगे तो आप उस जगह के बारे में जानते हैं प्रॉपर तरीके से।
She relates the story to Lockwood who then reproduce the same as, और बाद में वो लॉकवुड को भी बताती है जब लॉकवुड उससे पूछता है। The Lockwood in the first a listener and then a narrator. पहले वो नेली को सुनता है, आफ्टर that वो सुनाता है, बोलता है। Nelly remembers every little bit of each incident which took place in two houses. ये दोनों हाउसेस में जितने भी इंसिडेंट्स हुए थे नेली को सब कुछ याद है। Lockwood remembers every bit of the story told by Nelly, और लॉकवुड को वो सब कुछ याद है जो कि नेली ने उसे नरेट किया। Both Lockwood and Nelly have an exceptionally remarkable memory. दोनों के पास एक बहुत अच्छी मेमोरी है। अब हम डिस्कस करेंगे आंसर को नेली एज अ नरेटर। ये आपका मेन हेडिंग हो जाता है कि जो स्टोरीज नेली ने सुनाई, और after that we will discuss the Lockwood as a narrator, क्योंकि दो नरेटर है तो नेली को स्टार्ट करते हैं। नंबर वन है इसका, the great merit in Nelly's narrator is that she has known the character as first hand, क्योंकि वो उनके साथ रहती थी। Even though she takes an active part in furthering the plot, she is impartial and narrates the society in the dispassionate manner. कि किस तरह से दोनों के बीच में रिलेशंस थे, ये फैमिली मेंबर्स के बीच में रिलेशंस थे। नेक्स्ट पॉइंट है, both as the chorus and narrator Nelly serves two purpose in the novel. और दो पर्पस कौन-कौन से थे? ए है दैट ऑफ अ नरेटर और बी है that of being the chorus. दोनों की तरीके से स्टोरी नरेट की गई। Even Lockwood assures us of her being a fair narrator in spite of his story being seemingly an incredible or improbable because of Nelly's position of being an eyewitness, क्योंकि नेली के सामने ही चीजें हुई थी, तो हम इसकी स्टोरी को ट्रस्टवर्दी मान सकते हैं। We do not change the occurrence of events, और इसीलिए जो भी नेली ने बताया वी कांट चेंज इट, कि उसमें कुछ चेंजेस हुए हैं। Now we will discuss Lockwood as a narrator. Since Lockwood narrates the story after hearing it from Nelly, तो प्रेफरेंस नेली ने स्टार्ट की, उसको सुनने के बाद लॉकवुड ने अपनी स्टोरी स्टार्ट की। इसका नंबर वन है ही detachment becomes more marked. Next point है he serve as corroborating the story told by Nelly.
And thus making is doubtly uncredible. कि जो नेली ने सुनाया, लॉकवुड ने क्या किया, उसको असेंबल किया, उसको कोलैबोरेट किया। बोथ, अब दोनों की बात हो रही है, both Nelly and Lockwood behave as not being emotionally involved in various event. ये इमोशनली इन्वॉल्व नहीं थे किसी भी करेक्टर के साथ, ना तो लॉकवुड और ना ही Nelly in the novel. And the faculty become more conspicuous in the case of Lockwood for his being the second and more distant narrator than Nelly. तो लास्ट में हम ये कह सकते हैं that Nelly is the closer narrator of the Wuthering Height and Lockwood is the far away than Nelly, क्योंकि नेली ने अपनी आँखों के सामने जो देखा उस चीज को नरेट किया। नेली की स्टोरी सुनने के बाद लॉकवुड ने स्टार्ट किया था। ठीक है, अब हम इसी वीडियो में डिस्कस करते हैं the beginning, the beginning of the story, शुरुआत कैसे हुई। नंबर वन है इसका, the narration starts from near the end of the story. Lockwood start the story when Heathcliff has already had his revenge from has no more any other desire. क्योंकि हेथक्लिफ को रिवेंज लेना था और रिवेंज लेने के बाद उसके पास कोई डिजायर ही नहीं बची थी, वहाँ से ये स्टोरी स्टार्ट की गई। क्योंकि जो लॉकवुड है वो अपना ये जो हमारे जो करेक्टर है जिसका नाम है हेथक्लिफ, ये लॉकवुड इनके घर पे रहते थे, लैंडलॉर्ड थे हेथक्लिफ लॉकवुड के। नेक्स्ट पॉइंट है the real start takes place with the beginning of the narrator by Nelly in the fourth chapter. Then the end is told by Lockwood again near the close of the novel. शुरुआत के फोर्थ चैप्टर से नेली ने शुरू किया था और लास्ट की एंडिंग तक लॉकवुड उसे लेके आए थे। अब हम बात करते हैं narrative techniques that used by Emily, कि एमिली ने ऐसी नैरेटिव जो टेक्निक यूज की जिसमें उन्होंने अपने दो नरेटर रखे, उसको किस तरह से प्रेज किया गया, और कभी-कभी नैरेटिव टेक्निक से रिलेटेड आ जाता है। तो नैरेटिव टेक्निक्स में वैसे हार्डली अगर आप बहुत लिख देंगे तो भी एक पेज होते हैं, लेकिन अगर कभी आ गया तो आपको क्या करना है, आप इन दोनों नरेटर्स के बारे में भी लिखिए, आप स्टार्टिंग में इंट्रोडक्शन के बारे में लिखिए राइटर के और इस नोवेल के। Wuthering Heights को बिल्कुल शॉर्ट में लिख दीजिए चार पाँच लाइनों में, बेसिकली क्या है इसमें, लव अफेक्शन है, रिवेंज है, इसमें एजेस को दिखाया गया है, इसमें अपर क्लास मिडिल क्लास को दिखाया गया है, इसमें you know legally child के साथ कैसा बिहेव होता है और एक अडॉप्टेड चाइल्ड के साथ कैसा बिहेव होता है, क्योंकि जो हेथक्लिफ है उसको अडॉप्ट किया गया था, उसके बायोलॉजिकली पेरेंट्स नहीं थे वो। तो ये सारी चीजें इसके अंदर आ जाती हैं। स्टोरीज के लिए मैं आपको फिर से बोलूँगी, आप जो समरी का इलेबोरेशन वीडियो वहाँ पे विजिट कीजिए, ये क्वेश्चन के साथ डील कर रही है जो वीडियो है। अब अगर टेक्निक्स की बात करें, जो कॉनराड हैं took up Emily's technique and it become very popular thereafter. इस प्ले, इस नोवेल के बाद इसकी जो ये टेक्निक थी बहुत फेमस हो गई, बहुत पॉपुलर हो गई। When Emily presented the technique of the detached narrator, it was a new experiment in novel writing. क्योंकि इससे पहले क्या होता था, सब लोग खुद स्टोरी सुनाते थे या फिर कोई थर्ड पर्सन स्टोरी सुना रहे, बट यहाँ पे क्या है, दो नरेटर स्टोरी सुना रहे, वो दो नरेटर जो खुद इन्वॉल्व हैं इस नोवेल में, जो पार्ट है इस नोवेल का। Even at the present her technique seems confusing to many because of two narrator who take up narrating in an irregular manner. और कभी-कभी ये बहुत कंफ्यूजिंग भी हो गई समझने के लिए रीडर्स के लिए, क्योंकि क्या इसमें इरेगुलर मैनर से जो नरेटर्स हैं वो आते हैं। इरेगुलर मैनर कैसे कि ऐसा नहीं है कि स्टार्टिंग की सारी स्टोरी नाली ने सुनाई, आफ्टर that Lockwood ने सुनाया, ये फिर स्टार्टिंग में लॉकवुड ने सुनाया और लास्ट में नाली ने सुनाया। इसमें क्या है, जैसे मैंने डिस्कस किया, चैप्टर जो वन से थ्री तक है वो आपका किसने नरेट किया, लॉकवुड ने। उसके बाद ये लॉकवुड आए दोबारा से थर्टी वन चैप्टर का जो लास्ट था वहां पे, और नाली ने क्या नरेट किया, चैप्टर फोर टू थर्टी, चार से तीस तक कंटिन्यू नाली ने नरेट किया, उसके बाद लास्ट में नाली आती है। तो ये दोनों ने जो नरेशन था इनका वो ऐसा नहीं था कि कंटिन्यू था, वो थोड़ा सा इरेगुलर था। इरेगुलर मतलब जब कोई चीज कंटिन्यूसली नहीं चलती है। तो ये जो नरेटिंग स्टाइल से रिलेटेड क्वेश्चन था ये कंप्लीट होता है, ये 2018, 15 और दो चार बार आया हुआ है। अपार्ट फ्रॉम that कोई भी क्वेश्चन आता है so go through summary. Summary के लिए आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा जहां पे आप कमेंट करते हैं कमेंट सेक्शन में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्वेश्चन।
I wanna.